Hello friends, myself AJ। आज हम देखने वाले हैं हमारा next topic that is an Java servlet session. Okay, तो बेसिकली Java Servlet session क्या है, उसका इन्वेंशन किस तरह से हुआ, क्या क्या ड्रॉबैक्स थे, सारी चीज़ें हम देखेंगे। साइमल्टेनियसली हम ये भी देखेंगे कि जावा जो Session है हमारा Java Servlet session, वो कहाँ पे स्टोर होता है, किस तरह से वर्क होता है, स्पेसिफिकली उसके लिए क्या क्या की पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, सारी चीज़ें हम इसके अंदर देखेंगे। ओके, इस Session के अंदर हम थ्योरेटिकल कंसेप्ट देखेंगे एंड जो हमारा नेक्स्ट Session होगा उसके अंदर हम जो प्रैक्टिकल Session होगा किस तरह से उसको हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं वो चीज़ हम देखेंगे। ओके, सो कोई भी डाउट होगा, कोई भी क्वेरी होगी और previous chapter previous session, so उसका लिंक आपको प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या जो आई बटन आपको दिख रहा हो राइट साइड में, तो वहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं एंड जो प्लेलिस्ट है उसको आप चेक कर सकते हैं। ओके, साइमल्टेनियसली जो लिस्ट है आपको वीडियो के एंड में भी मिल जाएगी, don't worry. Okay, so let's start करते हैं Java session. Okay, Java server session कि बेसिकली हम इसके अंदर बेसिक कंसेप्ट देखते हैं, that is an Java session या जावा का Web application का एग्जांपल देखते हैं। तो ये जो Web application है वो इन्वेंट कब हुआ, ओके, उसके स्टार्टिंग में किस तरह से क्या क्या चीज़ें थी। तो first for basic introduction purpose, जो हमारा जावा सर्वलेट है या जावा सर्वलेट के अंदर हम बोल सकते हैं जो Web application हो हमारा होगा वो normally work on HTTP। Okay, so HTTP कौन से टाइप का प्रोटोकॉल है, that is stateless protocol. Okay, if आप URL देखोगे Web application के अंदर, इन the sense website के ऊपर जो URL होती है आपकी, सो URL का जो स्टार्टिंग के पार्ट होता है जैसे HTTP जो भी हम Web application run करते हैं over than hypertext transfer protocol हम यूज करते हैं। सो बेसिकली इसके जो प्रॉपर्टीज है वो हमारे वेबसाइट को इम्प्लाइड होते हैं कि हमारे वेबसाइट को ये सारी चीज़ें लागू होने वाले। So first HTTP and stateless. Okay, what do you mean by stateless? Okay, stateless means क्या होता है कि जैसे कि जो प्रीवियस स्टेट हो रहा, प्रीवियस कंडीशन होगी या प्रीवियस जो request को रिस्पॉन्स दिया होगा, ये सारी चीज़ें हम क्या करेंगे नेक्स्ट request आने के बाद भूल जाएंगे, that is stateless. Okay, stateless in the sense और एक एग्जांपल देख सकते हैं कि one page to next page हम जा रहे, रीडायरेक्ट हो रहे, तो प्रीवियस पेज की जो भी information है, प्रीवियस जो भी एक्शन किए हम सभी वहाँ पे इरेज होने वाला है डेटा, क्योंकि कैरी फॉरवर्ड डेटा नहीं होगा। तो ये मोस्ट Disadvantage था हमारे HTTP के अंदर।
Then second क्या था, जो protocol for file transferring protocol FTP, it's not a stateless protocol. Okay, FTP के अंदर जैसे कि numbers of files, numbers of information हम क्या करते हैं, कैरी फॉरवर्ड करते हैं from one page to next. Okay, तो उस पर्पज के लिए हम क्या करते हैं, FTP use करते हैं। सो एक Disadvantage हमने देखा, एक Advantage देखा, जैसे कि stateless protocol and FTP is not stateless. Okay, अभी दोनों के प्रॉपर्टी हमें मर्ज करनी। Okay, so next, the lack of state prevention on a web server for unique identification of each visitor. Okay, main problem यहाँ पे क्या हो रहा है हमारे stateless protocol का, कि जो स्टेट ऑफ इंफॉर्मेशन की स्पेसिफिकली जो यूजर है उसको आइडेंटिफाई हम नहीं कर पा रहे। जैसे कि कोई भी visitor है, यूजर है जो website को विजिट कर रहा है and step by step जैसे कि one page to next page जा रहा है, तो उसकी प्रीवियस इंफॉर्मेशन नहीं है तो उसको रिपीटेडली हमें फिर से लॉग इन करने के लिए बोल सकते हैं, या web server के अंदर हम उसको प्रॉपरली मैनेज नहीं कर सकते उस यूजर का जो स्टेट होगी उसको, तो उसके लिए lack of state prevention. Because of the HTTP stateless nature, a visitor who navigate through a website cannot be tracked. कि stateless की वजह से क्या हो रहा है हमें कि जैसे कि कोई भी visitor है या यूजर है उसको प्रॉपरली हम इसके अंदर ट्रैक नहीं कर सकते, उसका रिकॉर्ड होगा यहाँ पे मेंटेन नहीं कर सकते। सो ये सारी चीज़ें हम HTTP stateless के अंदर करते हैं। Then every request for information for visitor of web browser and user a new connection from anonymous client, कि कितने भी नंबर्स ऑफ client हो या सिंगल नंबर्स ऑफ client हो, कि हर एक request, okay, in the sense her redirect हो रहा है, पेज नंबर्स ऑफ बटन्स होंगे, तो हर रिक्वेस्ट हम क्या करेंगे इन स्टेटलेस की कंसिडर करेंगे as a new user. Okay, नया यूजर है, न्यू रिक्वेस्ट है, तो नंबर्स ऑफ रिक्वेस्ट वहाँ पे आ रहे हैं, नंबर्स ऑफ फिर से हम न्यू connection जनरेट करें, तो ये सारी चीज़ें हम स्टेटलेस प्रोटोकॉल के अंदर करने वाले हैं, क्या करते थे। तो नेक्स्ट इसके कुछ Advantage एंड Disadvantage है जो हमारा stateless Nature है। तो क्या क्या Advantage हो सकते हैं? सिंपल, ओके, जो सिंपल है, जो प्रीवियस टेक्नोलॉजी थी सिंपल थी, और क्या क्या Advantage हो सकते हैं? Keep the protocol simple and straight forward. इसके अंदर जो information है वो क्या होने वाले, सिंपल एंड इजीली हम इसको नेक्स्ट लेवल में या नेक्स्ट फॉरवर्ड कर सकते हैं। Second, that is an consume fewer resource on web. Okay, कोई डेटा स्टोर ही नहीं करता, तो उसकी वजह से उसको सिर्फ जितना रन करने के लिए स्पेस रिक्वायर है उतना ही रिसोर्स वो क्या करने वाला है, कंज्यूम करने वाला है। So that is a consume fewer resource on a web server.
Then next, that can support a simulation visitor as it not required to maintain a client credential and connection. Okay, जैसे कि ये कोई भी client की information क्या कर रहा है, स्टोर नहीं कर रहा, जैसे client के credential, user name, password या कोई भी connection, जैसे कि डेटाबेस का connection, ओपन क्लोज, कोई भी information है कैरी नहीं कर रहा। तो इसके वजह से जो स्टेट मेंटेन में क्या होने वाला है, प्रॉब्लम होने वाला है। सो इसके वजह से उसको सिमुलेशन visitor हम क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं। जैसे लाइक एक वर्चुअल यूजर बोल सकते हैं, इसके अंदर हम क्रिएट कर सकते हैं। Then next, जिसके अंदर क्या क्या Disadvantage है, तो disadvantage that is an increase overhead required creating a new connection with each request. Her request के लिए हम क्या करेंगे, एक न्यू connection क्रिएट करेंगे, न्यू ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। So it's take a time to create and manage each and every request, कि जितने भी नंबर्स ऑफ रिक्वेस्ट है उसको हमें मैनेज करना है एंड साइमल्टेनियसली उसके क्या कहें न्यू डिफरेंट connection क्रिएट करने। सो ईच रिक्वेस्ट के लिए क्या हो सकता है, थोड़ा सा ओवरहेड हो सकता है, कंफ्यूजन हो सकता है। So next disadvantage that is an inability to track a single visitor as a single travelling a website. कि इसके अंदर क्या Disadvantage है कि एबिलिटी टू ट्रैक, कि हम हर एक यूजर को क्या कर सकते हैं यहाँ पे ट्रैक नहीं कर सकते। एंड जैसे सिंगल यूजर होगा ओवर the website, किस तरह से मूव हो रहा है, कि कौन से पेज पे जा रहा है, क्या एक्शन परफॉर्म कर रहा है, then next कौन से पेज पे जा रहा है, ये सारी चीजें हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे ट्रैक नहीं कर सकते। तो ये हमें इसमें से Disadvantage है। Then the web server cannot automatically associate a browser request and particular session. Okay, automatically कोई भी session इसके अंदर क्रिएट नहीं होने वाला एंड ऑटोमेटिकली कोई भी browser as a request session create नहीं करने वाली। तो ऑटोमेटिकली web server कोई भी टास्क परफॉर्म नहीं करने वाला। हमें सभी के इफ जो हमारे stateless Nature को कन्वर्ट करना है, तो उस समय हमें क्या करना पड़ता था, मैन्युअली सारी चीज़ें करनी पड़ती थी, मैनुअल Session डिक्लेयर करना पड़ता था, तभी ये Session हो पाता था। बट इसके ऊपर हमने थोड़ा सा वर्क अराउंड, जैसे कुछ कन्वर्जन किया, कुछ ऑपरेशन किए या जो भी वर्क किया होगा, तो क्या वर्क किया इस stateless Nature के ऊपर। सो क्या वर्क किया, the web application have used a several techniques to get around of stateless operation of HTTP। कि जो भी HTTP हमारा था कि उसके अंदर जो Disadvantage है उसको ओवरकम करने के लिए हमने एक थोड़ा सा वर्क अराउंड या डिफरेंट मेथड्स यहाँ पे हम अप्लाई करने वाले। तो देखते हैं क्या क्या कर सकते हैं हम इसके अंदर। So client identify itself each time is take a request and several store retriever data related to the client.
and session. Okay, इसके लिए हमने क्या किया, Session क्रिएट किया कि उसके अकॉर्डिंगली हर एक यूजर क्या कर सकता है, खुद को आइडेंटिफाई कर सकता है एंड साइमल्टेनियसली जो भी सर्वर से डेटा स्टोर किया या सर्वर पे डेटा स्टोर किया है उसको रिट्राइव कर सकता है। Okay, then second that is cookies हमने क्रिएट किया। cookies क्या किया, क्यों किया, for a server send a data to the client and force client to send back it to each request at a max. Okay, कि सेकंड cookies क्यों हमने क्रिएट किया कि ईच एंड एवरी टाइम कि जब भी हम रिक्वेस्ट करेंगे हमारे यूजर को, सो जो भी हमारे ब्राउजर के ऊपर डेटा स्टोर होता है कि cookies कहाँ पे स्टोर होता है, लास्ट टाइम हमने देखा जस्ट लाइक cookies के Session के अंदर cookies हमारे वेब ब्राउजर के अंदर स्टोर होता है। ईच एंड एवरी रिक्वेस्ट हम क्या करेंगे, with attachment of cookies send करेंगे। सो जो भी रिक्वेस्ट हम सेंड करेंगे उसके साथ हम आइडेंटिफिकेशन सेंड करें, that is the cookies. तो उसके अकॉर्डिंगली जो Session होगा या स्टेट ऑफ वेबसाइट हो सकती है तो उसको हम क्या कर सकते हैं, इजीली मैनेज कर सकते हैं इसके अंदर। तो ये सारी चीज़ें हमें वाया Session एंड cookies कर सकते हैं। सो cookies क्या था हमने लास्ट Session में देखा, अभी इस Session में हम देखते हैं next, that is an session. Okay, so what are the session. तो उससे जाने से पहले हम देखते हैं कि पहले क्या नंबर्स ऑफ प्रॉब्लम थे एंड किस तरह से उसको ओवरकम किया हमारे Session ने। So number of problem arises from fact of HTTP is a stateless protocol. जो हमारा HTTP stateless protocol है उसके अकॉर्डिंगली क्या क्या प्रॉब्लम हो सकते थे, तो इसके लिए सिंपल एग्जांपल लेते हैं। For example of a online shopping is done. Okay, online shopping and transaction remember. Okay, simple एक एग्जांपल लेते हैं इसके अंदर online shopping with a different 3-4 scenario and programmatic statement यहाँ पे दिए गए। तो फर्स्ट नॉर्मल एग्जांपल लेते हैं कि फर्स्ट कि जब भी आप ऑनलाइन शॉपिंग करने जाते हो, जैसे लाइक कि अभी फेस्टिवल आने वाला है नेक्स्ट वीक में हर किसी के घर में, जस्ट लाइक फेस्टिवल आने वाला है हर किसी के घर में, जैसे कि गणपति का फेस्टिवल आने वाला है, रक्षाबंधन आने वाला है, कि उसके अकॉर्डिंगली हर किसी ने प्लान किया होगा कुछ तो शॉपिंग करना होगा घर वालों के लिए या जो भी फेस्टिवल है उसके लिए। ओके, सिमिलर अभी फेस्टिवल है तो शॉपिंग करना है। शॉपिंग करने के लिए आप आपके जो मनपसंद वेबसाइट होगी जैसे लाइक अमेजोन, फ्लिपकार्ट या हर एक ब्रांड की अलग अलग वेबसाइट होती है, कुछ डिफरेंट प्रोडक्ट के लिए अलग अलग, जैसे like noise for smart watches या कोई भी अपना मोबाइल फ़ोन के लिए अलग से उसकी वेबसाइट के हर एक वेबसाइट को विजिट करेंगे। एंड ओके, विजिट करने के बाद सिंपल विजिट करने के लिए आप क्या करोगे, फर्स्ट URL डालोगे नॉर्मली, उसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं।
आपको आ गया। Then login, okay, login का जो डेटा होगा वो आपको कैरी फॉरवर्ड करना है। उस पर्पज़ के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, Session इंपॉर्टेंट है कि आप लॉगिन कर रहे हो स्पेसिफिक वेबसाइट को, कि फर्स्ट रजिस्टर करोगे then login करोगे। ओके, लॉगिन करने के बाद वो डेटा की स्पेसिफिकली यूज़र कौन सा है हमें आइडेंटिफाई होने के लिए, क्योंकि जो HTTP होगा stateless protocol, उसके पास तो कोई इंफॉर्मेशन स्टोर ही नहीं रहती, तो वाया Session हम क्या कर सकते हैं, वो डेटा वहाँ पे स्टोर कर सकते हैं कि जो Session होगा उसको Session के अकॉर्डिंगली उसको रिमेंबर होगा कि स्पेसिफिकली ये जो Session है कौन से यूज़र के लिए, तो उसके लिए आपका जो नाम होगा कि जैसे कि और जो के जैसे लाइक बोल सकते हैं कि राइट साइड में आप देख सकते हो वेबसाइट के एक नाम होता है कि जैसे कि आपका नाम आपको वहाँ पे रिप्रेजेंट होता है that is Session की वजह से। ओके, then second कि जैसे कि आप प्रोडक्ट सिलेक्ट कर रहे हो, फिर प्रोडक्ट आप आपके ऐड टू कार्ट वाला ऑप्शन होगा कि ऐड टू विश लिस्ट, कि डिफरेंट काइंड्स ऑफ ऑप्शन हो सकते हैं। तो आप उसको ऐड करते हैं टू कार्ट, के ऐड टू कार्ट एक सिंगल प्रोडक्ट उसका याद हो गया। Then second time आप सेकंड प्रोडक्ट ऐड करोगे, लेकिन वो क्या कर रहा है कि फर्स्ट वाला ही भूल गया कि फर्स्ट वाला जो प्रोडक्ट है वो याद नहीं रहा। क्यों? क्योंकि each and every time is take request as a new connection. So फिर से उसने न्यू connection किया, न्यू ऐड टू कार्ट का लिस्ट बनाया, तो ये भी थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। ओके, वो भी जाने दो कि जैसे कि हमें सिंगल प्रोडक्ट ही लेना है, सिंगल ही वॉच लेना है, सिंगल ही मोबाइल लेना है, तो एक प्रोडक्ट ठीक है, सफिशिएंट है। Then again हम वहाँ पे क्लिक करेंगे फॉर पेमेंट। ओके, तो पेमेंट से अगेन एक न्यू रिक्वेस्ट जनरेट होगा, अगेन वो प्रीवियस इन्फॉर्मेशन भूल जाएगा कि जैसे कि पेमेंट किस बात का है और कितना पेमेंट लेना है, कौन से यूज़र से लेना है पता नहीं, कि वो रीडायरेक्ट हुआ, न्यू connection जनरेट किया। ये तो ये भी थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक था। तो जो कॉमर्स होगा या फाइनेंशियल जो भी ट्रांजेक्शन होंगे तो सब में ये प्रॉब्लमेटिक थिंग्स थी। तो इसको ओवरकम करने के लिए हमने क्या किया यहाँ पे कि ये सारे प्रॉब्लम्स हमने देखे, तो इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए हमने क्या किया कि here we develop a session. Okay, यहाँ पे हमने क्या किया, Session. तो Session क्या करता है, the session are great for storing a temporary data about the visitor. तो जो हमारा visitor होगा, यूजर होगा, उसका टेम्पोररी डेटा स्टोर करने के लिए हम यहाँ पे visitor इन Session यूज करें। सो Session क्या कर रहा है यहाँ पे, the session are use when a website does not want to be a data to be accessible external of the web server. कि external of a web server कोई भी डेटा हैंडल ना करे, तो उस पर्पज के लिए हम क्या करेंगे, Session यूज करेंगे। सो Session से क्या होगा कि जैसे आप लॉगिन करोगे, लॉगिन के बाद जो आपकी इंफॉर्मेशन होगी in a form of session वहाँ पे रिप्रेजेंट होने वाली। ओके, सो नेक्स्ट देखते हैं आगे और कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। Session and cookies are share a relation between them, कि दोनों के बीच में एक स्पेसिफिकली रिलेशन है, किस तरह से हम देखते हैं बताते हैं आपको।
They serve some purpose of limited extent and increase and are interchangeable and usable. And the session are means to store a track a client data while they navigate through a series of pages and interact on a website. Okay, just like हम कोई भी website के साथ interact हो रहे, जैसे like online shopping देखता है, हर पेज को विजिट करें कि numbers of different product, different category, तो उसके अकॉर्डिंगली जितने भी नंबर्स ऑफ पेजेस होंगे हर पेज को हम विजिट करेंगे। तो हर एक पेज के ऊपर हमारा जो रिकॉर्ड होगा उसको ट्रैक करने के लिए, जैसे कि अभी लास्ट टाइम हमने कौन सा प्रोडक्ट देखा, नेक्स्ट कौन सा देख सकते हैं, कि प्रेडिक्शन भी हम इसके अंदर देख सकते हैं Session के अंदर, कि जैसे cookies के अंदर देखा था कि जो प्रेडिक्शन ऑफ your specific जो भी प्रोडक्ट होगा, तो एक अकॉर्डिंग टू Session की कौन से यूज़र को क्या हमें प्रेडिक्ट करना है, तो ये सारी चीज़ें हम Session के अंदर भी कर सकते हैं। और session work when the client has disable cookies in the browser. Okay, कि जैसे कि cookies के अंदर ये Disadvantage था कि जैसे cookies if हमने हमारे ब्राउजर के अंदर जो cookies वाला ऑप्शन ऑफ कर दिया, टर्न ऑफ, सो हमारा cookies वहाँ पे वर्क नहीं होता। But in a session is also work. Okay, if क्योंकि क्या डिफरेंस है, क्यों होता है ये सारी चीज़ें कि cookies are store on web browser या client साइड बोल सकते हैं, and session are store on web server और server side. कि ये डिफरेंस है मेन इसके बीच में कि जैसे लाइक Session server side में स्टोर होता है एंड cookies client side में स्टोर होती है। सो इस रीज़न की वजह से कि हमने वेब ब्राउजर के अंदर cookies ऑप्शन ऑफ कर दिया तो भी हमारा Session वहाँ पे वर्क होने वाला है। The session is the amount of time which client takes will navigate through and site, कि स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए। ओके, एक टाइम पीरियड के लिए बेस्ट एग्जांपल, अभी कोविड की सिचुएशन है तो हर किसी ने cowin.in, okay, या कोविन की जो हमारी गवर्नमेंट की वेबसाइट है फॉर वैक्सीनेशन, तो हर किसी ने विजिट किया होगा। सो पर्पजली आप उसके अंदर देख सकते हो कि जैसे आपने लॉगिन किया, लॉगिन करने के बाद जैसे कोई भी स्टेट के अकॉर्डिंगली या डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली आपने वैक्सीन सर्च किए, तो within and 10 to 15 search, 10 to 15 search करने के बाद आपका page automatically redirect to the login page. हर किसी ने एक्सपीरियंस किया होगा। तो एक किस के अकॉर्डिंगली होता है, अकॉर्डिंग टू Session के Session के अंदर हम ऐसे काउंट दे सकते हैं कि जैसे कितने नंबर्स ऑफ एक्शन परफॉर्म होने के बाद हमारा Session टाइम आउट होना चाहिए या Session लॉग आउट होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आप मेंशन कर सकते हैं। ठीक है, इसके ऊपर जो हमारा प्रैक्टिकल है सेम इसके बेस के ऊपर होना है कि जब number of count and against session expire message आपको आएगा एंड जो स्टार्टिंग से नंबर आया था वो नंबर सीक्वेंस फर्स्ट से वहाँ पे चालू हो जाएगा। ओके, सिंपल एग्जांपल देखेंगे, कुछ हार्ड नहीं होगा। Then नेक्स्ट इसके अंदर देखते हैं that is an when does the HTTP session expire, कि ये जो Session हम क्रिएट करने वाले हैं कब एक्सपायर हो सकता है। ओके, सिंपल अभी एक चीज़ आपको बताई, जैसे लाइक यूजर डेवलपर ने जिस तरह से डेवलप किया होगा उसके अकॉर्डिंगली या स्पेसिफिकली ड्यूरेशन। ओके, जो ड्यूरेशन हमने सेट किया होगा जैसे लाइक 5 मिनट्स, 10 मिनट्स या 30 मिनट्स, जो भी ड्यूरेशन जो डेवलपर सेट करेगा। सेकेंड सिनारियो होगा common approach to introduce the web server to expire any session that has been inactive more than a specific amount of time. Okay, एक रीजन एक हमने वे बताया that is an time out, 30 minute, 10 minute, 5 minute जो भी, या स्पेसिफिकली एक्शन के accordingly. Second that is forcefully हमने जब लॉग आउट के करेंगे, साइन आउट करेंगे, उस पर्पज में हमारा जो Session है यहाँ पे साइन आउट हो जाएगा या टाइम आउट करके बाहर आ जाएगा। तो Session एक्सपायर होने के दो रीजन, एक फोर्सफुली साइन आउट के लॉग आउट करने की वजह से, या एक ऑटोमेटिकली आफ्टर 30 मिनट्स, 20 मिनट्स के या स्पेसिफिकली एक्शन के जो काउंट्स हो गए उसके अकॉर्डिंग। कोविन वेबसाइट को विजिट करोगे तो उसको लॉग इन करने के बाद ही आपको मैसेज आ जाता है कि 10 to 15 bar search करने के बाद वो ऑटोमेटिकली वहाँ से लॉग आउट होने वाला है। तो विद इन उतने सर्च आपको जो भी वैक्सीन सर्च करना है वो करने के चांसेस आपको वहाँ पे मिल जाते हैं। ओके, then next इसके अंदर देखते हैं that is an what is the session ID. Okay, session ID क्या है, ये हमें Session पता चल गया कि उसको हैंडल करने के लिए हम क्या लगने वाला है। Most important that is session ID. It is an unique identification string, usually long random alphanumerical string which transition between a client and server. Okay, एक सिंपल यूनिक नंबर की की होने वाली है या यूनिक नंबर का स्ट्रिंग होने वाला है कि उसके अंदर क्या होगा, random numbers, random alphabets, keywords के या जो नंबर्स होंगे कि नंबर्स ऑफ कॉम्बिनेशन के अंदर होंगे वाले, जो क्या करेंगे communication between client and server. कि सिंपल इसके अंदर एक वैल्यू हम कंसीडर करते हैं, सिंपल इसके अंदर हम एक वैल्यू कंसीडर कर सकते हैं that is an email ID. Okay, email ID सबका यूनिक है, जैसे गूगल लॉगिन करने के बाद एक सिंपल आपको ईमेल आईडी प्रोवाइड होता है that is a unique ID. So यहाँ पे हम एक फॉर एग्जांपल Session ID यहाँ पे कंसीडर कर सकते हैं। ओके, सेम आईडी आप दूसरे जगह पे भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि फेसबुक लॉगिन होगा, इंस्टाग्राम लॉगिन होगा, तो सेम आईडी आप यूज करते हो, सेम वैल्यू यूज करते हो, आईडी डिफरेंट होता है, वैल्यू यूज करते हो same. Okay, so that is an session ID. Okay, session ID usually store in a cookie, a URL, hidden field and web pages. Okay, तो ये कहाँ पे स्टोर होने वाले हमारे cookies के अंदर। ओके, cookies के अंदर किस तरह से स्टोर होती है आपको लास्ट टाइम बताता है, जैसे कि यूजर नेम एंड पासवर्ड। ये जो एक्टिव Session होगा उसके अकॉर्डिंगली हर वेबसाइट के अंदर नंबर्स ऑफ cookies स्टोर होते तो उसके अकॉर्डिंगली ये क्या करेगा, फॉर कम्युनिकेशन पर्पज एक्टिव जो Session होगा उसके अकॉर्डिंगली एक्टिव cookies जो यहाँ पे वर्क होने वाली है, उसके अकॉर्डिंगली वर्क होने वाले। सो if आपको कोई भी यहाँ तक डाउट होगा हमारे Session के अंदर, सो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इफ ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे होगी तो इसको लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड आपके दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। Okay, thank you for watching.